हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको Mr Autohub के एक फ्रेश वीडियो में। तो मैं प्रांजल लेकर आ गया हूँ आपके लिए एक और नई कार, और ये कार आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये है Kia Carens का prestige variant. 1.5 लीटर इंजन के साथ आपको देखने को मिल जाएगी। साथ साथ में आपको सेवन सीटर वेरिएंट भी देखने को मिल जाता है। स्पेस के मामले में कार काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस भी है और काफ़ी अच्छी भी लगती है। एंड अगर बात किया जाए एक एमपीवी सेक्शन में तो आप इस कार की तरफ ज़रूर आ सकते हैं, क्योंकि आपके सामने ऑप्शंस जो हैं वो है आपकी एक्सएल सिक्स और अर्टिगा, साथ साथ में आपको मिल जाएगी इनोवा। तो इनोवा काफ़ी हाई प्राइस में चली जाएगी। एंड एक्सएल सिक्स और अगर आप अर्टिगा पे इतना भरोसा नहीं रखते हैं तो इसकी तरफ ज़रूर आ सकते हैं। बाकी Kia Carens में आपको स्पेस भी अच्छा मिलेगा, पावर भी अच्छी मिलेगी एंड साथ साथ में इसमें आपको रोड प्रेजेंस भी अच्छी देखने को मिलने वाली है। तो चलिए भाई बिना डिले स्टार्ट करते हैं वीडियो को एंड देखते हैं कि इस कार में आपको क्या क्या कुछ मिलने वाला है। तो दोस्तों सामने की तरफ आप देख रहे हैं ये है Kia Carens का prestige 1.5 लीटर और आपको ये मिल जाएगा सेवन सीटर वेरिएंट में। अब देखिए सेवन सीटर होने के साथ साथ काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस गाड़ी बन जाती है और काफ़ी अच्छा पावर भी जनरेट करके देती है, क्योंकि 1.5 लीटर इंजन आपको इसमें देखने को मिलेगा। बाकी बस थोड़ी बहुत कमियां रह जाती हैं, उसके बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। बाकी जो अच्छाइयाँ हैं गाड़ी में काफ़ी अच्छी हैं। बाकी ये कि prestige वेरिएंट है तो आपकी अगर प्राइसिंग की बात किया जाए तो ऑन रोड लखनऊ में ये तेरह लाख पचासी हज़ार में मिल जाने वाली है। उसी के साथ स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम इसके फ्रंट प्रोफाइल से। देखिए फ्रंट प्रोफाइल जो आपको है ना वो कंप्लीट वैसी जो पहले आता था वैसे ही दिया गया है। बाकी यहाँ पे आपको हेलोजन सेटअप में हेडलैम्प्स देखने मिलेंगे। बाकी हेलोजन में ही आपको इंडिकेटर्स की प्लेसमेंट भी की गई है। किया की बैजिंग सेंटर में आपको देखने को मिल जाती है। नीचे की तरफ आप देखेंगे तो ग्रिल आपको देखने मिल जाएगी और सामने आप जो ग्रिल है वो कंप्लीट क्लोज देखने मिलती है। यहाँ पे डिजाइनिंग एलिमेंट आपको प्रोवाइड किया गया है, देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा लगता है। बाकी ये आपको जो है डीआरएल शेप प्रोवाइड किया गया है, एज सिर्फ डिजाइनिंग के लिए ही बोल सकते हैं एलिमेंट है, बाकी इसमें कोई वर्किंग नहीं है। तो ये कुछ इस प्रकार का फ्रंट प्रोफाइल है। बाकी फ्रंट प्रोफाइल में ज़्यादा कुछ चेंजेस देखने को मिलते नहीं, क्योंकि इसके अपर एक और वेरिएंट आ चुका है जो कि इसका रहने वाला है वो ग्रेविटी वेरिएंट, जिसके वीडियो हमारे चैनल पर पड़े हुए आप देख सकते हैं एंड फिर जज कर सकते हैं कि कौन सा वेरिएंट आपको लेना चाहिए। आगे बढ़ते हैं साइड प्रोफाइल में, तो साइड प्रोफाइल आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर्स जो है वो ओआरवी में देखने को मिल जाएंगे, बॉडी कलर ओआरवी में देखने को मिलते हैं। यहाँ पे नीचे की तरफ आपको टायर सेक्शन जो प्रोवाइड किया जाता है इस कार के अंदर आपको एक सौ पंचानबे बाय पैंसठ आर पंद्रह के इसमें स्टील रिम में वायर टायर्स देखने मिल जाएंगे। बाकी यहाँ पे व्हील कवर आपको प्रोवाइड किया जाता है। अब यहाँ पे कोई भी स्टाइलो स्टील रिम नहीं मिलता, वो नॉर्मल वाले स्टील रिम ही देखने को मिलते हैं। अब स्टाइलो स्टील रिम आपको बाकी क्या बोलते हैं सोनेट में और सेल्टॉस में देखने को मिल जाते हैं। बाकी ठीक है, टायर सेक्शन भी अच्छा प्रोवाइड किया गया है। ब्लैक कलर की cladding all over the car यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी ऊपर बढ़ा जाए तो यहाँ पे जो आपको डोर हैंडल्स मिलते हैं वो बॉडी कलर में देखने को मिल जाएंगे। एंड ये आप इसका इंटीरियर को चेकआउट कर सकते हैं, ब्लैक एंड बेज की कॉम्बिनेशन मिलता है और कहीं कहीं इसमें आपको थोड़ा सा बोलते हैं ना नेवी ब्लू टच भी देखने को मिल जाएगा। बाकी सीट कार की काफ़ी अच्छी, मैं अभी आपको अंदर बैठ के दिखा दूंगा। ऊपर की तरफ आपको कोई भी रूफ रेल्स नहीं मिलती हैं एंड जो आपको वहाँ पे एक शार्क फिन एंटीना प्रोवाइड कर दिया गया है। पीछे अगर बढ़ते हैं तो इसका बैक प्रोफाइल आप चेकआउट कर सकते हैं। बैक प्रोफाइल आपको सिंपल वही है कि कनेक्टेड टेल लैम्प जैसा लगता है बट है नहीं, ये सिंपल अब यहीं पे एलिमिनेट होती हैं। एंड यहाँ पे आपको कंप्लीट सेटअप जो है वो हेलोजन का ही देखने मिलेगा, एलईडी सेटअप कोई भी देखने को नहीं मिलता। पीछे की तरफ आपको दो reverse sorry four reverse parking sensor देखने को मिल जाएंगे। कुछ इस प्रकार के आपको बैक देखने को मिलेगा।
और अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ तो यहाँ पे आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा मिल जाता है क्योंकि इसमें इंटर इंफोटेनमेंट आता है। अगर मैं इसके बूट को ओपन कर देता हूँ तो इसमें करीब 216 लीटर या 220 लीटर के करीब आपको स्पेस देखने को मिल जाएगी। भाई सेवन सीटर वेरिएंट है तो इसमें स्पेस जो है बूट की थोड़ी सी कमी आपको महसूस होगी। बाकी कमी है स्पेस में, क्योंकि बूट में सिर्फ मैं बाकी अंदर की कार की बात नहीं कर रहा हूँ। कार आप देख सकते हैं काफ़ी स्पेसियस यहाँ से भी लग रही है। अब मैं इसकी अगर बूट को इन्हांस करना चाहता हूँ तो यहाँ पे सीट को मैं सिंपली फोल्ड कर दूंगा। बाकी ये एक डिफरेंट एंगल्स पे रिक्लाइन भी हो जाती है तो काफ़ी अच्छी चीज़ है कि एक पर्टिकुलर डिफरेंट डिफरेंट एंगल्स पे आप इसे रिक्लाइन भी कर सकते हैं एंड स्पेस को इन्हांस भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे दोनों सीट्स को यहाँ से लीवर प्रोवाइड किया गया जिससे इसको यूज़ करके आप आराम से इसको रिक्लाइन भी कर सकते हैं और इसको अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट भी कर सकते हैं। बाकी भाई बूट को बंद करते हैं और ऊपर देखते हैं तो यहाँ पे आपको कोई भी डिफॉगर, वॉशर या वाइपर नहीं मिलता। ऊपर हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प मिल जाएगा, स्पॉइलर आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। बट यहाँ पे यार ये कार कंपनियाँ जो है ना कॉस्ट कटिंग धीरे धीरे करती चली जा रही हैं। तो यार ये चीज़ थोड़ी खलती है कि जैसे जैसे प्राइस बढ़ता जा रहा है कॉस्ट कटिंग भी काफ़ी अच्छी होती जा रही है। कॉस्ट कटिंग यार इतनी तक पहुँच गई है कि अब तो आपको डिफॉगर भी नहीं मिलता। चलो मैं वाइपर और वॉशर की बात नहीं करता हूँ, बट डिफॉगर एटलीस्ट देना चाहिए क्योंकि यार विंटर्स में काफ़ी काम आता है डिफॉगर। उसी के साथ चलिए एंटर करते हैं गाड़ी के अंदर। अब यहाँ पे हम चेकआउट करते हैं कार का कुछ इंटीरियर। अब इंटीरियर आप देखते हैं तो यहाँ पे जो आपको इंटीरियर मिलता है वो कंप्लीटली ब्लैक एंड बेज का कॉम्बिनेशन मिलता है। काफ़ी सटल सा रखा गया है, काफ़ी प्रीमियम भी देखने में लगता है। अब इसका ये प्रेस्टेज वेरिएंट है तो बस इसमें आपको एक कमी लगेगी जो कि है ऑटोमेटिक एसी की। बाकी आपको यहाँ पे सब कुछ प्रोवाइड कर दिया गया गाड़ी के अंदर। एंड ये कुछ आपको डोर ट्रिम आप चेकआउट कर सकते हैं। बाकी सारी चीज़ें अवेलेबल हैं तो मैं इसके बारे में बात करने के बाद कोई मतलब ही नहीं निकलता है। यहाँ पे आप कार की सीट को चेकआउट करें तो फुल्ली लेदराइज सीट आपको यहाँ देखने को मिलने वाली है। कार के अंदर टोटल सिक्स एयर बैग्स दिए गए हैं। सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छी गाड़ी बन जाती है। उसके साथ कार की सीट को चलिए पीछे करते हैं और एंटर करते हैं कार के अंदर। एंड यहाँ पे आप चेकआउट करते हैं गाड़ी को कि किस तरीके का आपको इंटीरियर प्रोवाइड किया गया है। बाकी आप इंटीरियर को काफ़ी बार चेकआउट भी कर चुके हैं या भी देख चुके हैं तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा भी लगता है देखने में अंदर से। काफ़ी प्रीमियम प्रोवाइड किया गया है। अब यहाँ पे आप इंटीरियर चेकआउट करिए तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं ना एसी की। तो एसी यहाँ पे आपको तेरह लाख पचासी हज़ार रुपये खर्च करने के बाद ऑन रोड यहाँ पे आपको नॉर्मल वही मैनुअल प्रोवाइड किया जाता है, वो भी ऑटोमेटिक नहीं आता। ऊपर आपको जो इंफरटेनमेंट है वो भी वही है कि आपको यहाँ पे स्क्रीन नॉर्मल साइड की आपको देखने को मिल जाएंगी, एट पॉइंट फाइव इंच की आपको टच स्क्रीन देखने को मिल जाती है। यहाँ पे एसी वेंट्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं, साथ में आपको ग्लव बॉक्स जो प्रोवाइड किया गया है वो नॉर्मल साइज़ का प्रोवाइड किया जाता है। एंड ऊपर की तरफ आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं इसका I R V M जो कि मैनुअल प्रोवाइड किया जाता है। सनशेड काफ़ी बड़े साइज़ के दिए गए हैं। ड्राइवर साइड आपको यहाँ पे ticket holder and co passenger side आपको यहाँ पे वैनिटी मिरर प्रोवाइड हो जाता है। सनग्लास होल्डर आपको यहाँ प्रोवाइड हो जाता है। बाकी यहाँ पे आपको जो कैबिन लैंप है वो हेलोजन में देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आप जब कार को ऑन करेंगे तो यहाँ पे एयर बैग की इंडिकेशन भी आपको देखने, सॉरी एयर बताऊँ, यहाँ पे आप ऑन करेंगे तो यहाँ आपको सीट बेल्ट की इंडिकेशन भी देखने को मिल जाती है।
बाकी सेंटर में आप देखेंगे तो USB port, USB C port and यहाँ पे 12 वोल्ट का पावर सॉकेट, बाकी थोड़ी सी स्पेस यहाँ पे एंड यहाँ पे गियर नॉब मिल जाएगा और पीछे की तरफ थोड़े स्पेस मिल जाती कप होल्डर एंड यहाँ पे आपको हैंड रेस्ट प्रोवाइड कर दिया जाता है। अब ये भी भाई फुल्ली लेदराइज्ड ही देखने को मिलेगा आपको। तो कुछ इस प्रकार का यहाँ पे इंटीरियर देखने मिलता है। स्टीयरिंग व्हील आपको कुछ इस प्रकार देखने मिलता है। यहाँ पे आप स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स को देख सकते हैं। इंस्ट्रूमेंट कंसोल के मिल जाएंगे, इंफोटेनमेंट कंट्रोल यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। क्रूज कंट्रोल इस कार में नहीं आता है आपको। वॉइस असिस्टेंस आपको कार में मिल जाएगा देखने के लिए। टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक तो नहीं है, बट सही है, टिल्ट ही मिलता है, टेलीस्कोपिक नहीं मिलता। बाकी अगर मैं इसकी की को आपको दिखा दूँ तो इस टाइप की आपको कुछ फ्लिप की देखने को मिलेगी, जो आपकी 2024 में सब गाड़ियों में इस तरीके की दे दी गई है। और इसकी अगर मैं ऑन करता हूँ इसके तो आप चेकआउट कर सकते हैं इसका कुछ इंस्ट्रूमेंट कंसोल। काफ़ी प्रीमियम लगता है, मतलब यार फुल मैं कहूँगा Carens में तो काफ़ी पहले से ही डिजिटल पूरा दिया जाता था, जिसकी वजह से ये कार काफ़ी प्रीमियम थी। तो इस प्राइस ब्रैकेट में अगर देखते हैं तो ये एमपीवी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। एंड चले चलते हैं इसके कुछ बैक प्रोफाइल में, वहाँ देख के बता देता हूँ क्या स्पेसिंग रहने वाली है, और साथ साथ में इसके थर्ड रो में भी जाके हम चेकआउट करेंगे इस स्पेस। अब चले बैक प्रोफाइल में आते हैं तो यहाँ पे आप इसके डोर को चेकआउट कर सकते हैं। काफ़ी मैसिव साइज के डोर आपको देखने मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे आपको जो सनशेड भी प्रोवाइड किए जाते हैं बैक प्रोफाइल के लिए। एंड यहाँ पे बॉटल होल्डर स्पेस, साथ में आपको काफ़ी मैसिव साइज के यहाँ पे डोर देखने मिलेंगे। एंड सॉफ्ट टच नहीं मिलता, सब कुछ हार्ड प्लास्टिक में आपको देखने को मिलेगा। बाकी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं इसका सीट्स को बैक प्रोफाइल की। एंड यहाँ पे जो सिटिंग है ना यार, काफ़ी कंफर्टेबल है। मैं अपनी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट किया मैंने फ्रंट सीट को, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना स्पेस यार देखने को मिल रहा है। एक एमपीवी में इतना स्पेस यार डिजर्व भी करते हैं यार, देखा जाए कि भाई, क्योंकि यार जिस सेगमेंट की गाड़ी है तो स्पेस के मामले में ही ये गाड़ी बिक रही है। एंड ऊपर की तरफ आपको एसी वेंट्स यहाँ पे प्रोवाइड कर दिए जाते हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे कप बोलेंगे कैबिन लाइट देखने मिल जाएगी। कुछ इस प्रकार के इंटीरियर एक बार चेकआउट कर लीजिए। पीछे की तरफ आपको यहाँ पे कंट्रोल मिल जाता है एयर फ्लो का, बाकी दो यूएसबी सी पोर्ट मिल जाएंगे फास्ट चार्जिंग के लिए। थोड़ी सी स्पेस देखने को यहाँ पे मिल जाती है। यहाँ पे आपको एक हैंडरेस्ट भी प्रोवाइड किया गया है एंड थ्री पैसेंजर्स के लिए आपको यहाँ पे सीट बेल्ट्स भी मिल जाती हैं। दो यहाँ पे एडजस्टेबल हेडरेस्ट प्रोवाइड किए जाते हैं। बाकी यहाँ पे देखें, चाहे फ्रंट प्रोफाइल हो, चाहे सेकंड हो या फिर रियर में, में रियर में सब जगह आपको यहाँ पे एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिए गए हैं। तो चलिए अब चलते हैं रियर में एंड वहाँ भी देख लेते हैं क्या स्पेसिंग रहने वाली है। अब एंड रियर में अगर आपको एंटर करना है तो आपको उस साइड से आना पड़ेगा, वहाँ पे आपको लीवर प्रोवाइड किया गया है। आप उसे पुल करेंगे तो कार की सीट्स टम्बल डाउन हो जाएंगी, जिससे आप कार में एंटर कर सकते हैं रियर प्रोफाइल में। एंड वहाँ पे भी स्पेस देख सकते हैं आप। तो यहाँ पे आप बटन ऊपर प्रेस करिए और सीट टम्बल डाउन हो जाती है। काफ़ी ईजी एग्जिट और एंट्रेंस है इसमें, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली आपको। बाकी मैं यहाँ पे बैठ के आपको दिखा देता हूँ, ये देख सकते हैं आप भाई फाइव एट इंच होने के बाद भी यहाँ पे मुझे स्पेस कोई भी कमी नहीं है। बट ये है कि अंडर थाई सपोर्ट यहाँ से चला गया पूरी तरह से। अब ये थर्ड रो में ना यहाँ की ये प्रॉब्लम तो रहेगी कि थर्ड रो में आपको अंडर थाई सपोर्ट काफ़ी कम ही मिलेगा। बाकी इतना है कि मैं ज़्यादा लॉन्ग तो नहीं, बट थोड़ी बहुत जर्नी में आराम से जा सकता हूँ।
तो और भी ये भी है कि क्लस्ट्रोफोबिक भी इतना फील नहीं होता क्योंकि यार ऊपर से एयर फ्लो का आपको यहाँ पे मिलता ही जाएगा। तो इसके साथ आपको यहाँ पे कैबिन लैम्प भी मिल जाएगा। पीछे आपको यूएसबी सी पोर्ट मिल जाते हैं, दोनों साइड के लिए दिए गए एंड इवन यहाँ पे अपना फोल्ड होल्ड कर सकते हैं, साथ में आपको यहाँ पे कप होल्डर मिल जाता है। तो इस मामले में गाड़ी काफ़ी अच्छी हो जाती है। तो भाई ये गाड़ी कुछ है इस प्रकार की, बाकी इंजन के मैं बता ही चुका हूँ आपको। तो इसमें आपको पावरफुल इंजन में देखने को मिल जाता है। तो कुछ इस प्रकार की ये वेरिएंट आपको रहने वाला है। तेरह लाख पचासी हज़ार में ऑन रोड लखनऊ में मिल जाने वाली है। प्रेस्टीज वेरिएंट है ये, सेवन सीटर वेरिएंट है। तो स्पेस के मामले में काफ़ी अच्छी है। इवन बोला जाए तो कुछ कॉस्ट कटिंग्स तो आपको इस गाड़ी में देखेंगे मिलेगी, जैसे कि आपको ओ जो है ऑटो रिट्रैक्टेबल मिलते हैं बट फोल्डेबल्स नहीं मिलते हैं। इसके साथ साथ आगे आपको पीछे की तरफ आपको यहाँ पे कोई भी डिफॉगर नहीं मिलता, वाइपर वॉशर की तो क्या ही बात किया जाए। एंड बस, और एसी जो है वो आपको मैनुअल प्रोवाइड किया जाता है। तो बस यही सब थोड़ी बहुत कॉस्ट कटिंग्स हैं जो इसमें से आपको पिछला मतलब लगेगा कि कम दिया गया है। अदरवाइज गाड़ी आपके लिए काफ़ी वैल्यू फॉर मनी है। इस प्राइस में अगर देखा जाए तो स्पेसिंग अच्छी है। अगर आपका स्पेस सबसे ज़्यादा कंसर्न है तो आप इस कार की तरफ ज़रूर आ सकते हैं, एक बार इसकी टेस्ट ड्राइव भी ले सकते हैं एंड हमारे वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं और लाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को रैप अप करते हैं एंड मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you my video देखने के लिए एंड ऐसे ही हमारा प्यार बरसाए रहे।